क्षमा, क्षमा कर दीजे मुझे हे पराक्रमी वानर साकर में वास करने वाली राक्षसी मत्या हूं मैं लंकेश रावण के भैसे उनके प्रभाव में आने के कारण मैं राम काज में बाधा बन रही थी मुझे क्षमा कर दीजे शमा कर दीजे मुझे शमा कर दीजे सखा परंतु अब मुझे ग्यात हो गया है कि सागर के जल में विच्रण करने वाले अनेक प्राणियों को फ्लंकेश रावर से भैबीत होने की कोई आवश्यक्ता नहीं जिस सेना में अकेले ही सागर के अनेकों भैयंकर जीवों से संघर्ष करने की क्षमता हो आपके जैसे महाप्रतापी योधा हो उससे लंकेश रावर अधिक समय तक सुरक्षत नहीं रह सकते अब रावर का काल निकट है परन्तु तुम पहले ही हमारे कारे में बहुत भारिक शती पहुचा चुकी हो आप निश्चिंत रहे उस शती की भरपाई मैं और मेरी सेना जलके भीतर से सेतु के निर्माण में सहयोग देकर करेंगे तो फिर इस कार्य को पूर्ण करने का उधम प्रारंब करो जीवा दर्श्रेष्ट तुम ने अपनी मृत्यू को स्वयम निमंतरण दिया है तुम माया भी राक्षेस, अब मैं तुम्हें तुम्हारा बचाब नहीं करने दूँगा। मरा, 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 आशरह है, आपने ठीक कहा था, यह भसमन ओचन तो प्रभू श्री राम का नाम जप्ते हो वहां से लोटा है, और उसकी हवस्था देखकर तो लगता है, कि वह प्रभू श्री राम का नाम जप्ते हो है, अपने प्राठ्याग देगा। मरा, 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 अपना वचन निभाने के लिए तैयार हो जाओ रावन, तुम देखते रह जाओगे, और से तु निर्मान का कारे पूर्ण हो जाएगा। अब माता सीता को सौपने और प्रभू श्री राम के चरणों में गिर कर ख्रमा याचना करने के लिए तैयार हो जाओ रावन। सौपने तैयार! विखर जाने वाली शिलाएं उन्हा आपस में जुड़ रही हैं। दुष्ट राच्छ सुमका कर अन्ता। सेतु काज पुनह आरंभार। श्रम महभागी भये जलचारी। भवंतनय पुच्साहित भारी। राम सियाराम सियाराम जैहनवार। जो जो दिवस बीतते जाएं। कोसों कोस बढ़ी से तू जाए। काज निकट होने संपन्ना देखि भय रगुवीर प्रसन। प्रभू के आदेशा नुसार मेरू परवत का उप्योग से तू निर्माण में तो न हो सका। किन्तो इस परवत को तो मैं अवश्य ही ले जा सकता हूँ। ये परवत उचित है। इसे ले जाओंगा तो शिलाओं की पूर्ती हो जाएगी। ये क्या हो रहा है। इस परवत की मिटी ने स्तमित कर दिया है मुझे। ये कैसी माया है। ये माया नहीं है वानर। ये तो कोवर्धन परवत की शक्ती है। मुझे कोवर्धन की अनुमती के बिना कोई यहां से एक छोटा सा पत्थर भी लेकर नहीं जा सकता। और तुम मुझे ही यहां से उखाडने का दुस्साहस कर रहे हो। क्षमा करे परवत श्रेष्ट गोवर्धन मुझे कहीं जाना है और नहीं यहां से मेरी अनुमती के बिना कोई मुझे कहीं ले जा सकता है। क्या। परवत श्रेष्ट मैं आपसे विंती कर रहा हूं, परवत स्रेष्ट गोवर्धन। मैं आपको किसी साधारण कारिय के लिए नहीं। अभी तु प्रभूश्री राम के कारिय में सहायक होने के लिए ले जाना चाहता हू। प्रभूश्री राम के कारे के लिए। हाँ, हाँ ! प्रभु श्री राम मेरे आराधे हैं और मैं उनका सेवक हनुमान हूँ प्रभु श्री राम के लिए बनाए जा रहे सेतु का एक भाग आप भी होंगे देखो आनर यदि तुम मुझसे कोई छल या परिहास कर रहे हो तो मैं इसके लिए तुम्हें कठोर दंड भी दे सकता हूँ मैं आपसे परिहास नहीं कर रहा हूँ परवत्श्रेष्ट गोवर्धन प्रभु श्री राम की भार्या का रावण ने छल से हरण कर लिया है अतह प्रभु श्री राम वानर राज सुग्रीव और उनकी सेना के साथ मिलकर विशाल सागर पर लंगा तक जाने हेतू सेतू का निर्मान कर रहे हैं इसलिए परवतों और शिलाओं की उन्हें अवशक्ता है यदि तुमारा कथन सत्य है तो तुम्हें मुझे एक वचन देना होगा तभी मैं तुमारे साथ चलूँगा प्रभु के कारी को संपन्य करने के लिए मैं कोई भी वचन देने को प्रस्तुत हूँ परवत्श्रेष्ट प्रभु श्री राम के दर्शन और उनका स्पर्ष मोक्ष्दाई है मुझे वचन दो हनुमान कि तुम मुझे प्रभु के करकमलों का स्पर्ष सुख दिलवाओगे आपकी श्रद्धा और भक्ति स्वैम ही आपको प्रभु के दर्शनों के अधिकारी बनाती है परवत्श्रेष्ट फिर भी मैं आपको वचन देता हूँ कि प्रभु स्वैम आपका स्पर्ष करेंगे परवत्राज गोवर्धन तद पस्चाथ ही आपको सेतू का भाग बनाया जाएगा चलिए चलिए प्रभुश्रे राम के सेवक हनुमान चलिए जए श्री राम जए श्री राम आशा है कि आज सेतू निर्मान का कार्य पूर्ण हो जाएगा सुनो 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 सेतू का कार्य पूर्ण हो गया सेतू पूर्ण रूप से बन चुका है श्री राम चंद्रकी मेरे वानर वीरों सेतू बंधन का कार्य पूर्ण होने पर मैं बहुत प्रसंद्र परंतु इस अनंदु सब को मनाने से पूर्व और शिलाए लाने वाले अपने सभी सातियों को हमें सूचित करना होगा कि हमें और परवत शिलाओं की आवशक्ता नहीं है वो जहां है उन शिलाओं को वहीं चोड़कर शीगरी समुद्र तट के पास पहुँचे मेरा ये आदेश सब तक पहुचाए जाए अवश्य प्रभू आपका ये आदेश संकेत द्वारा मैं शीगरी सभी तक पहुचाता हूँ मित्रों तित्लियां छोड़ो ये रंग बिरंगे तित्लियां अर्थात सेतो निर्मार का कार्या पूर्ण हो चुका है ये क्या कर रहे हैं अनुमान सेतो बंधन का कार्या पूर्ण हो चुका है अतहा अब आपको वहां तक ले जाने की अवश्यक्ता नहीं है अर्थात तुम मुझे प्रभुश्री राम के चरण स्पर्ष का सुक नहीं दिलवाओगे उनके कारे में मुझे सहायक नहीं बनाओगे जबकि तुमने इसके लिए मुझे वचन दिया है हनुमान अब प्रभु के इतने निकट लाकर तुम मुझे प्रभु के दर्शन से वंचित नहीं कर सकते हनुमान किन्तु किन्तु परवत शेष्ट ये उर्ती हुई तितलिया इस बात का संकेत है कि सेतु बंधन का कार्या पूर्ण हो चुका है अब मैं ही नहीं और जो भी अन्यवानर हैं उन सब को प्रभु के आदेश के अनुसार परवत और शिलाएं आदी छोड़ कर शिग्र ही समुद्र तट पर पहुँचना अतियावशक है मैं प्रभु के आदेश का उलंगन नहीं कर सकता परवत शिलेष्ट क्या तुम आंते वचन का पालं नहीं करोगे? तुमारी नीती, तुमारी मर्यादा का क्या होगा? हाँ, वचन के मर्यादा तो निभानी ही होगी मुझे मैं प्रभु से विंती करूँगा वो मेरी विंती अवश्य पूर्ण करेंगे परवत्ष्रेष्ट आपको भविश्य में प्रभु का स्पर्ष अवश्य प्राप्त होगा परवत्ष्रेष्ट किन्तु इस समय मुझे प्रभू के आदेश का पालन करना है परवत्षेष्ट अतह आप मुझे इस पवित्र ब्रज भूमी पर आपको स्थापित करने दीजिए यदि अब भी आपको मेरे कथन पर विश्वास नहीं है तो मैं सूर्य, धर्ती, आकाश सबको साक्षी मानकर शपत लेने के लिए भी प्रस्तूत हूँ प्रतीत हो रहा है? आपको अब भी मुझे वानर के वचन पर विश्वास नहीं है? ऐसा नहीं है अनुमान तुम राम भक्त हो, तुम प्रभुश्री राम के सेवक हो इतना ही पर्याप्त है मेरे विश्वास के लिए कदाजित मेरे भाग्य में कुछ समय की प्रतीक्षा और लिखी है प्रभुश्री राम के दर्शन के लिए मुझ पर विश्वास करने के लिए धन्यवाद परवत्शेष्ट धन्यवाद के पात्र तो तुम हो अनुमान भले ही भविश्य में हो किन्तु तुम्हारे कारण मुझे प्रभु के करकमलो का स्पर्ष शुक्तो प्राप्त होगा अब मुझे आज्या दीजे परवत्शेष्ट प्रणाम जये श्री राम सेतू प्रभु के लिए सेतू बहुत ही अद्भुत है ये कदाचित संसार में ऐसा पहले ना तो कभी हुआ है और ना ही कभी होगा वानर वीरों तुम सब ने जो ये मिलकर किया है कि ये संसार के लिए किसी चमतकार से कम नहीं है प्रणाम प्रभु इतना अधिक विलम कैसे हुआ तुम्हें हनुमान प्रभु मैं सेतू निर्मान के लिए गोवर्धन परवत को लेकर आ रहा था तब ही मुझे सेतू बंधन के पूर्ण होने का संकेथ दिखाए दिया अतहा आपकी आज्या का पालन करते हुए मैंने गोवर्धन परवत को ब्रज भूमी पर ही स्थापित कर दिया और फिर गोवर्धन परवत को मैंने जए ग्याट है हनुमान तुम्हारे वचन की रक्षा होगी तुम्हारा दिया हुआ वचन मेरे द्वारा दिये गए वचन के समार ही है अब सेतू बंधन का कारे तो संपन हो चुगा है हनुमान परन्तु आने वाले द्वापर्युग में जब मेरा अगला उतार कोगा तो मैं स्वयम गोवर्धन के पास जाऊँगा और तब परवत फ्रेश्च गोवर्धन मेरे स्पर्ष का सुप्प्राप कोगा इतना ही नहीं मैं उन्हें अपनी उंगली पर भी धारा करना और तब मैं स्वयम गोवर्धन के नाम से भी जाना जाऊँगा उस दिन से गोवर्धन को उसके एक एक मत्थर को मेरा स्वरूप मानकर संसार में पूजा जाएगा प्रभू आपने तो अपने भक्त के वचन का मान रखने के लिए उससे भी बड़ा वचन दे डाला प्रभू अब महान है अब महान है प्रभू आपकी सदा ही जै हो जैश्री राम जैश्री राम प्रभू अब ये सेतु आपके चरण कमलों के सपरश के लिए प्रस्तुत है प्रिये वानर वीरों, महाबली रिक्ष्वीरों, अनुबम है आपकी विशाल सेना, जो मैंने भी प्रतम बार देखी. मैं रगु नंदन राम, आप सब को धन्यवाद देना चाहता, आपके प्रचंड प्रयास के कारण, वो असंभव कारे संभव कर दिया, जो कदाचित देखता भी ना कर सके. मेरे लिए किये गए इस अनुबम कारे के लिए मैं सदैव आपका आभारिया, और इस कार्य में आपके साथ कोई और भी है, जिसने अपने पून सामर्थे के अनुसार आपका सहयोग किया. ये प्रिये गलहरियां देखने में बले ही छोटी हैं. परंतु इंता प्रयास, बड़ा है, अतुल्नी हैं इनका अश्रम, मैं सदैव इनका के तक्य रहोगा. ये इन गलहरियों के अथक्ष्रम और अतुल्य योगदान का प्रतीक चिन्न है, जिसके द्वारा संसार में ये इन महान कार्य के लिए सदैव स्मर्ण की जाएंगी. अरुमान, समय आगया है, अपनी विशाल वानर सेना और रिक्स सेना को लंका पर गूच करने के लिए सज्जित करने का. जो आग्या प्रभू? जै श्री राम! जै श्री राम! जै श्री राम! आप मेरे कंधे पर आरुण होकर मेरी शोभा बढ़ाईए. हाँ लक्षमर जी, आप भी मुझे सिवा का अफसर दीजिए. जै श्री राम! नहीं कि पूच्त वप सेना करने का लाम! जै श्री राम! आप मेरे को लैग्ना को जैपना कि वाम! लुट जै श्री राम! कि अपिरो कि हुआ भी तर का नग्यादी है झाल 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 तुम्हारी संस्कृती में तो वचन की मरियादा का कोई मोल ही नहीं ठीक है तुम्हार प्रभू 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 आप आदेश दीजिए कि करना क्या है आदेश दीजिए कि करना क्या है रावन के दोनों दूद शुक और शारण को मेरे सामने उपस्तित करो सूरनेव यह सेरा नहीं मात्र भीड है यह पूत हीन वानरों और मूर्ख भालियों का सहमू है यह यह सब लंका तक आतो गए इन तु अब लंकेश इन्हें और आगे बढ़ने का कोई अफसर नहीं देगा एक अफसर दे रहा हूं मैं राक्षष राज रावन को जाओ और बताओ रावन को राम की सेना और सामर्थे के बारे में जो कुछ भी तुमने देखा उसे विस्तार से बताओ रावन को और कहना हम युद्ध नहीं जाते हैं यदि अभी भी रावन पूर सम्मान के साथ देवी सीता को लोटा दे और अपने कृत्ते के लिए क्षमा मांग ले तो मैं युद्ध किये बिना ही लोट जाओंगा अब इन्हें बिना युद्ध किये यहां से रावन जाने भी नहीं देगा इन सब के शीष काट कर बली चगाएगा ये रावन अपनी लंका की धर्ती पर यदि उसने देवी सीता के साथ आत्म समर्पन नहीं किया तो इसी लंका की धर्ती पर रावन का शीश गिरा देगा मेरा बान अब भी मुझे देने के लिए कोई गुप्त समाचर है तुमारे पास मूर्खा उनर तुमसे पूर भी अपनी उस्वान अटोली को लेकर यहां आधमका है लंकेश वो कोई साधारन नहीं है निश्चित ही, दिव्यात्मा है वो दिव्यात्मा ही नहीं, मैं तो कहूँगा परमात्मा ही है मेरे ग्रोध को जागरत मत कराओ चत्रू का गुणगान कर रहे हो मेरे समाक्श वो भी असफल होकर लोडने के बाद तम मुहित करने गई अवश्यत है परन्तु प्रतीत होता है स्वेम उसके स्तम्मोहन से वशिभूत हो गया चमदोरा हाँ लंकेश हमने अपनी राक्षासी माया से वानराज सुग्रिव को सम्मोहित किया था किंतु पकड़े गए किंतु उन महानर श्री राम ने ख्षमा कर हमें अपनी धया और दिव्य शक्ती से वशिभूत कर लिया और अपनी आतुलित भक्ती से उस वानर ने प्रभावित कर हमें सम्मोहित कर लिया लंकेश दुष्टा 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 उस नारावानर की प्रशंसा सुना रहे हो मुझे रोको अभी मृत्यू दंड देता हूं तुम्हें हम तो आपके दूद हैं महाराज हमें क्यों मार रहे हैं महाराज बस हाव एक और शब्द भी नहीं बोलने दूगा तुम्हें चत्रू का गुंगान करने वाले तुमारे मुख को सदा के लिए शान्त कर दूगा अरे बचो बचो हम तो मातर मुख कर दूट हैं महाराज हमें क्युमारते हैं बचो शुक बचो हाँ हमें मत मारिये महाराज नहींने बलाई चाहते हैं तो सौध दिछे मादा सीधा प्रभु श्री राम को और प्रभु श्री राम की शरण सूइकार कीजिए सीग इला से प्रस्तान कर जाओ यहां से शुकड कोज शुक्ड अब यहां कोई शुर्प्षा नहीं प्रणाम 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 प्रणा खरण नहीं है उनकी अपार शक्ति और प्राक्रम को देखने का प्रयत्न करो आप धन्य है प्रभू मुझे श्राप से मुक्त कर दिया आपने प्रभू की भक्ती में लीन होकर शरण में जाने तक उस राक्षस का सेवक बनने का श्राप था मुझ पर और आज आपकी शरण में आकर मैं श्राप मुक्त हो गया हूँ अब मैं रिशी शूप अपने गुरु रिशी अगस्ते का सानिव धिपा सकूँगा जै श्री राम जै श्री राम अपने नेत्र खोलो और देखो रावण कैसे प्रभूर स्री राम की गिर्पाद रिश्ची से शुक श्राप मुक्त होकर पुने रिशी बन गए मैं तुम्हें पुने चेता रहा हूं रावण नर नहीं च्वयम भगवान विश्णू का अफ्तार है प्रभु स्री राम प्रभु स्री राम प्रभु स्री राम और जिनका हरण करके तुम लाए हो वो और कोई नहीं स्वयम माता लक्ष्मी और जिन प्रतापी वानर नहीं लंका को अगनी में जोका है वो राम दूत और कोई नहीं अपितू तुम्हारे आराद महादेव शिव के अंश है संसार के सबसे बड़े ज्यानी कहलाते हो तो अपने ग्यान का सदुप्योकर यदे युद्ध हुआ तो इसकी परिनिती अती भयंकर होगी ना तुम बचोगे और ना ही तुम्हारा कोई अपना ना तुम बचोगे और ना ही तुम्हारा कोई युद्ध हो तो हो जाने दोस्ते सर्वन नाश वो तोस्ते भी हो जाने दो मेरे अपने ही नही समस्त संस्तार भी मेरे वेद्ध हो जाए अबी तो शानन रावन नहीं जुकने वाला कदा भी नहीं लोटाओंगा मेरे सीता को कभी नहीं जुकूगाँ अनवास्ती नर के स्थामने नहीं जुकूगाँ यही वो नगरी है जिसने मेरी सीता को मुझसे तूर रखा सीता की एक जलक भी पा लेता है तो मेरी आत्मा त्रिप्त हो जाती माता आपका अंदेशा सही था रखु शीरी राम अपनी सेना को लेकर यहां पहुच गये हैं और अपनी सेना के साथ सुवेल परवत कर स्थित हैं कहा है सुवेल परवत बताईए ना मुझे तुर जटा किस दिशा में है जहां मेरे नात मेरे स्वामी स्थ हैं बताईए मुझे तुर जटा मर्यादा भंग कर बिना रावण को युद्ध में परास्त किये प्रभु श्री राम माता जानकी से कदापी भेट नहीं करेंगे अन्यथा मैं उन्हें अभी माता के निकट ले जाता परंतु माता के लगु दर्शन तो प्रभु को अवश्य करवा सकता हूं मैं प्रभु माता सीता वहां अशोक वाटिका में बैठी है कौन सी दिशा में इसरे चठा बदाएएए ना मुझे प्रामसिया दोहू लंका माई नैन विकल तर्शन अकुलाई तो मनों दशा हनुमत जाने मर्यादा पर किस विध त्यागे रामसिया रामसिया राम जै हनुमाद कैसे पिनू लंकेश संहारे मिल आये रघु वीर प्रिया से नैनन सुने रिदय द्रविता राम दशा पर कपीश विधिता रामसिया रामसिया राम जै हनुमाद ये का था महबली हनुमत की रुचिकर लीला राम भगति की जे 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 रघु रंबलाम जे जे महमली हनुमाद जे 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 रगु जन्दन राम, जे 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 महा बलिवादु आखुआ प्रभू, ये स्वर उस दिशा से लंका के राजप्रासाद से आया है माता सीता का हरन कर प्रभू श्री राम को असानी ये पीडा देने वाला ये दुष्ट रावन भोग विलास में लिपत रहे, ये सर्वता अनुचित है, मैं इसे अभी दंडित करूँगा, अभी रावन हमारे महाराज दुष्ट रावन को दंडित करने स्वायम चले गए महाराज की वीरता अदम में है, हाँ तुष्ट रावन हमारे महाराज के प्रहार को सह नहीं पाएगा, रावन ये मेरा प्रथम प्रहार था सुनो, तुम्हारे आनन्द मनाने के दिन समाप्त हुए एरही राज प्रासाद में आकर मुझ पर प्रहार करने का दोस्ता हस कैसे किया तुमने तो छवानर अभी बताता हूँ असुर, कैसे? महराज सुग्रीव तो रामण से भिड़ गये तुष्ट राबर अब बच नहीं पाएगा हाँ प्रासत करो अँ रामन कहीं ब्राता सुग्रेव को खिशती न पहुचा दे अव रावन की मयावी शक्तियों का सामना करो हनुमान समय आ गया है प्रस्थान करो बिना विजारे कोई भी कदम नहीं उठाना चाहिए अन्यता भयंकर परिणाम भुगतना पड़ सकता है